Bihar board से जितने भी परीक्षार्थी इंटरमीडिएट की वार्षिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं, तो आप सभी परीक्षार्थियों का द्वितीय dummy registration card Bihar विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से कल ही जारी कर दिया गया है। तो अभी के इस वीडियो में मैं एक लाइव आपको डाउनलोड करके दिखा दूंगा और आसान प्रक्रिया समझा दूंगा कि कैसे अपने मोबाइल फोन से आप dummy registration card आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। उससे पहले आइए समझ लेते हैं कि dummy registration card आखिर में क्या है और क्यों जारी किया गया है। तो यहाँ पे देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से ऑफिशियल अपडेट जारी करके बताया जा रहा है कि जितने भी छात्र छात्राओं का रजिस्ट्रेशन का कार्य अर्थात कि पंजीकृत जो भी छात्र छात्राएं हो चुके हैं इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए, उनका पहला dummy registration card पीछे जारी किया गया था और उसमें तीस छह दो हज़ार तेईस तक सुधार करने का मौका दिया गया था। तो वो जिस तो जितने भी विद्यार्थी अपने प्रथम dummy registration card को डाउनलोड करके उसमें कुछ त्रुटि रह गया था और उसको सुधार के लिए वो स्कूल कॉलेज से संपर्क किए थे, तो क्या वो त्रुटि सुधार हुआ है कि नहीं, तो इसलिए द्वितीय dummy registration card जारी किया गया है। और दूसरे वैसे विद्यार्थी की जो मान लीजिए डाउनलोड नहीं कर पाए थे, तो वो भी डाउनलोड करके देख सकते हैं कि आपके फिर भी जो द्वितीय dummy registration card आया है उसमें कोई त्रुटि तो नहीं। अगर कोई भी त्रुटि होगा तो निर्धारित समयावधि में अपने विद्यालय महाविद्यालय में संपर्क करके आप सुधार करा सकते हैं। तो सभी परीक्षार्थी जो भी इंटर के बोर्ड एग्जाम 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं, उन सभी परीक्षार्थियों को Bihar board औफीशियल अपडेट जारी करके निर्देश दे रहा है कि आपको भी अर्थात कोई स्टूडेंट को भी डाउनलोड करने का लिंक दिया गया है, आपको फिर से अपने मोबाइल फोन से अपना द्वितीय dummy registration card download कर लेना है। अगर उसमें भी आपको कोई त्रुटि दिखाई देता है तो निर्धारित समयावधि में अपने विद्यालय महाविद्यालय में जाकर आप सुधार करा सकते हैं। कब तक सुधार कराएंगे, तो कल जारी किया गया था और दस सात तक आप सुधार करा सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए डेट वगैरह दिया गया दस सात तक। क्या क्या आप सुधार करा सकते हैं दस सात तक, तो आपको सूचीकरण कार्ड में जो भी आपका नाम है या माता पिता का नाम है उसमें अगर कोई भी लघु में स्पेलिंग मिस्टेक अर्थात कि छोटा मोटा स्पेलिंग मिस्टेक है तो आप सुधार करा सकते हैं। फोटो बदलवाना है, जन्म तिथि, जाति, धर्म, राष्ट्रीयता, लिंग, विषय, वैवाहिक स्थिति, किसी में भी आपको सुधार कराना है तो आप सुधार करा सकते हैं अपने dummy registration card. Dummy registration card पे जो जो जानकारी दिया गया है उसको आप सुधार करा सकते हैं। चलिए मैं पहले एक दिखा दे रहा हूं कि किस रूप में dummy registration card download हो रहा है और उसमें क्या जानकारी कहां पे दिया रहेगा, तो आपको समझना है कि आपके सभी जानकारी सही है, आप उसमें सुधार कराने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर उस रूप में जानकारी नहीं है तो आपको सुधार जरूर करा लेना है। उसके बाद हम लोग सीख लेंगे कि कैसे इजीली अपने मोबाइल फोन से आप dummy registration card download कर सकते हैं। छात्र का मैं दिखा दे रहा हूं, देखिए द्वितीय dummy registration card इसी रूप में डाउनलोड हो रहा है। यहाँ पे लिखा गया स्पष्ट रूप से second dummy registration certificate inter board exam 2024 2022 से 24 सत्र के लिए। तो ये इसमें देखिए आपको क्या क्या मिला लेना है कि यहाँ पे आपका जैसे इस छात्र का फोटो ऐसे फोटो सिग्नेचर होना चाहिए, यहाँ पे आपका नाम, यहाँ पे माता का नाम, यहाँ पे पिता का नाम, स्पेलिंग देख लीजिएगा, स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं है। यहाँ पे आपका लिंग है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल, कोटि आपका रेगुलर प्राइवेट होना चाहिए, जाति सही से, यहाँ पे राष्ट्रीयता इंडियन, धर्म आपका जो भी होगा, सूचीकरण संख्या पे ऐसे क्रॉस रहेगा तभी कोई दिक्कत की बात नहीं। जन्म की तारीख आप मिला लेंगे कि आपका डेट ऑफ बर्थ सही है कि नहीं। संकाय, जिस भी संकाय से आप एग्जाम में सम्मिलित होने जा रहे हैं। विद्यालय का कोड और यहाँ पे नाम आपका सही सही रहना चाहिए। जिस भी विषय से आप सम्मिलित होने हैं सभी विषय की जानकारी। अगर एक्स्ट्रा में कोई सब्जेक्ट नहीं है तो एक्स्ट्रा विषय का यहाँ पे नाम रहना चाहिए। अब देखिए इसी रूप में अगर आपका डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड डाउनलोड हो रहा है, समझिए कोई भी त्रुटि नहीं है, उसमें सुधार कराने की कोई आवश्यकता नहीं। अगर नहीं डाउनलोड हो रहा है, इस रूप में कोई भी त्रुटि आपको दिखाई दे रहा है, तो निर्धारित समय अवधि अर्थात कि दस सात तक जाकर आप जल्दी से सुधार करा लेंगे अपने स्कूल कॉलेज के माध्यम से, ताकि आपका जो ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड है उसमें कोई त्रुटि नहीं है, क्योंकि उसमें देखिए स्पष्ट रूप से बताया जा रहा है कि उसमें सुधार का मौका नहीं दिया जाएगा। चलिए मैं एक लाइव डाउनलोड करके दिखा दे रहा हूं कि कैसे आप ऐसे डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड द्वितीय जो आया है वो अपने मोबाइल फोन से आप डाउनलोड करेंगे। द्वितीय डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड की पूरी जानकारी और अपने मोबाइल फोन से अपना डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड जो second dummy registration card inter board exam 2024 के लिए जारी किया गया उसको डाउनलोड करने के लिए अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए और गूगल सर्च बॉक्स में आइए और A r carrier point इस चैनल का नाम ऐसे टाइप कीजिए और सर्च कर दीजिए। तो ऐसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा और आपको A r carrier point dot com website पर क्लिक करना है। जो भी स्पेलिंग लिखा हुआ है वही नाम आपको टाइप करके सर्च करना है। आपके सामने A r carrier point dot com official website इस रूप में ओपन हो जाएगा और एडमिट कार्ड वाला सेक्शन देखिए सबसे ऊपर मिल जाएगा। इसमें आपको सबसे ऊपर एडमिट कार्ड में बताया जा रहा है Bihar board inter second dummy registration card 2024, यहाँ पे देख लीजिए सबसे ऊपर है। तो इसी inter second dummy registration card 2024 वाले पोस्ट पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने inter second dummy registration card को लेकर एक एक जानकारी यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके आप सभी जानकारी वगैरह पढ़ सकते हैं कि पूरा यहाँ पे ऑफिशियल अपडेट है, क्या क्या जानकारी आप सुधार करा सकते हैं। देखिए सभी जानकारी यहाँ पे बताया जा रहा है। कब से कब तक आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो 4 जुलाई को जारी किया गया था, 10 जुलाई तक इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी त्रुटि है तो सुधार आप करा सकते हैं। पूरा अपडेट है किस रूप में यहाँ पे आपका डाउनलोड हो रहा है पूरा यहाँ पे समझाया जा रहा है। नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे लिंक देखने को मिल जाता है। देखिए second dummy registration card link one और लिंक दो यहाँ पे सबसे ऊपर मिल जाएगा। अगर मान लीजिए अपना प्रथम डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड आप नहीं डाउनलोड किए होंगे तो उसका भी लिंक यहाँ पे दे दिया गया। ऑफिशियल वेबसाइट पे ऑफिशियल अपडेट पढ़ना है तो यहाँ से पढ़ सकते हैं। हम लोग को द्वितीय अर्थात कि second dummy registration card inter का डाउनलोड करना है तो सेकंड डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड यहाँ पे लिंक वन और लिंक दो है। सिंपल से आपको किसी भी लिंक पे क्लिक करना है। देखिए मैं आपके सामने मोबाइल फोन पे सभी कार्य करके दिखा रहा हूँ। मैंने लिंक वन पे क्लिक किया, आपके सामने इस तरह पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे लिखेगा भारत रजिस्ट्रेशन कार्ड 2022 से 24। सबसे ऊपर आपको स्कूल कोड और फिर यहाँ पे आपका जो भी संकाय है आर्ट साइंस कॉमर्स उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको स्टूडेंट का नाम और यहाँ पे देखिए कॉलेज का कोड, यहाँ पे स्टूडेंट का नाम, यहाँ पे संकाय और यहाँ पे फादर्स नेम और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ टाइप करके व्यू बटन पे क्लिक करना है। चलिए मैं एक छात्र का यहाँ पे सभी चीज टाइप करके आपको दिखा दे रहा हूँ। अब देखिए इस तरह यहाँ पे आपको कॉलेज कोड अपना टाइप करना है, यहाँ पे अपना संकाय, यहाँ पे नाम, यहाँ पे पिताजी का नाम, यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल सही से जैसे मैंने एक छात्र का टाइप किया। और उसके बाद यहाँ पे व्यू बटन है, सिंपल सा आपको इस व्यू बटन पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप सभी जानकारी सही सही टाइप करके व्यू बटन पे क्लिक करेंगे, देखिए लिंक एक्टिव है, यहाँ पे आपके सामने इस तरह पेज ओपन होगा। नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, यहाँ पे आपका पूरा जानकारी ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे बॉक्स है, इस पे सिंपल सा आपको टिक करना, जैसे मैंने आपके सामने यहाँ पे टिक कर दिया। और यहाँ पे डाउनलोड रिपोर्ट का ऑप्शन है, सिंपल सा आपको डाउनलोड रिपोर्ट पे क्लिक करना है और आपको थोड़ा सा वेट करना है। देखिए हर प्रक्रिया के बाद थोड़ा सा आप वेट करेंगे, आपके सामने आपका द्वितीय डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड इस रूप में ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे इस छात्र का ओपन हो गया सेकेंड डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड, पूरा जानकारी ऐसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। मान लीजिए पीडीएफ के रूप में सेव करना है तो यहाँ पे नीचे की तरफ प्रिंट बटन आपको देखने को मिल जाता है, सिंपल सा इस प्रिंट बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए पीडीएफ पे क्लिक करके आप इसे पीडीएफ के रूप में भी सेव करके रख सकते हैं। आपने देखा कि इंटर का द्वितीय डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी कर दिया गया और उसका लिंक भी एक्टिव है, आसानी से आपके मोबाइल फोन से डाउनलोड हो जा रहा है। मैंने लाइव आपको डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड द्वितीय जो आया है इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए उसको डाउनलोड करके दिखा दिया और सभी प्रक्रिया मैं आपको समझा दिया और जो भी ऑफिशियल अपडेट था उसको भी हम लोग समझ चुके हैं। तो जल्दी से आइए, वर्तमान में लिंक एक्टिव है तो यहाँ पे A r carrier point dot com website के एडमिट कार्ड वाले सेक्शन में सबसे ऊपर इस पोस्ट में जो जिस पे लिखा है inter second dummy registration card 2024, simple से आपको इस पे क्लिक करके अपना डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड डाउनलोड कर लेना है। यहां से आकर जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।